मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये राशिफल है शुक्रवार यानी कि 11September2020 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2077 आश्विन मास कृष्ण पक्ष की नौवीं तिथि। नौवीं तिथि आज रात के ग्यारह बजकर बाईस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद दसवीं तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज रहने वाला है मृगशिरा। मृगशिरा नक्षत्र आज दिन के बारह बजकर छह मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद आर्द्रा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज है जीवित पुत्रिका व्रत का पारण, साथ ही मातृ नवमी है। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग और भी विस्तार से जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों के बारे में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए आज शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक आपके लिए शुभ रहने वाला है, यानी कि आपके लिए आज का लकी नंबर क्या रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए, संपूर्ण राशिफल का लाभ उठाइए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में जय माता दी तो जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डालते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज मंगल मेष राशि में, चंद्रमा राहु के साथ मिथुन राशि में, शुक्र कर्क राशि में, सूर्य सिंह राशि में, बुध कन्या राशि में, गुरु केतु के साथ धनु राशि में, शनि आज मकर राशि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला हाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज 11वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप जो मेहनत आपने अपने बीते दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा, जिसके कारण आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। आज आप कोई भी नया कार्य करने के लिए प्रेरित भी रहेंगे और इस नए कार्य में आपको सफलता भी मिलेगी। नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संभव है। आपको आज कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन अगर आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में आपको सफलता भी प्राप्त होगी। आप अपने धैर्य में कमी बिल्कुल भी ना आने दें। धैर्य में कमी के कारण आपके बने हुए काम भी आज बिगड़ सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज आप अपने बात करने की क्षमता और काम करने की क्षमता से अपने व्यापार में वृद्धि कर पाएंगे। आपकी आय में भी बढ़ोतरी होगी। जो आज तक नौकरी कर रहे हैं उनके सीनियर अधिकारी उनसे प्रसन्न रहेंगे। आज किसी को कर्ज देने से बिल्कुल बचें। अगर कोई जरूरतमंद व्यक्ति ना हो तो उसे पैसे उधार ना दें, ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं। आज विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज कहीं अच्छा रहने वाला है। आज आप अपने पढ़ाई के लिए अनुकूल स्थिति का अनुभव करेंगे।
तो ऐसी स्थिति का लाभ जरूर उठावें और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज अपने खान पान पर ध्यान रखें। पेट संबंधी किसी दिक्कत का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, छोटी छोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी से आज उलझ सकते हैं। एक दूसरे से वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, लेकिन यह सब होने के बावजूद आपके रिश्ते मधुर बने रहेंगे। जीवन साथी या अपने प्रेमी प्रेमिका के साथ समय बिताएं, इससे आपके प्रेम संबंध अच्छे बने रहेंगे। आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप अगर आप किराए के मकान में रहते हैं तो आपके मकान मालिक के साथ आपके संबंध बिगड़ सकते हैं, तो यहाँ पर सावधानी जरूर बरतें। आज आपके संतान की तरफ से आपको कुछ खुशी हो सकती है। परिवार में सकारात्मक वातावरण इस कारण बनेगा। किसी पुरानी समस्या का अंत भी हो सकता है। आपके आत्मविश्वास में कमी भी आ सकती है। साथ ही अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, क्योंकि आपके आज किसी से लड़ाई झगड़े भी हो सकते हैं। ऑफिस में अपने सीनियर से थोड़ा आज बच के रहना चाहिए आपको। आज आपके सीनियर किसी काम को लेकर आपको उकसा सकते हैं। धैर्य से काम लें, यह एक सोची समझी साजिश आपके खिलाफ हो सकती है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज आपको व्यापार में हानि का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप किसी के साथ पार्टनरशिप पर व्यापार करते हैं तो उसके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाभ में ले जा सकते हैं। अगर अच्छी योजना बनाएंगे और उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानि को लाभ में भी बदल सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों का मन आज चंचल रहेगा। पढ़ाई के अलावा अन्य चीज़ों में समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ध्यान लगावें। शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों को आज दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका मन अशांत रहेगा। मेडिटेशन करना आपके लिए लाभदायक भी सिद्ध हो सकता है। जो यहाँ तक हाई ब्लड प्रेशर या डायबिटीज या दिल के रोगी हैं, उन्हें आज विशेष तौर पर अपना ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी को समय दें, उनकी भावनाओं की कदर करें, इससे आपके प्रेम संबंधों में मिठास आएगी। प्यार के इजहार करने के लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर दूध से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको अपने दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा। कोई भी निर्णय भावुकतावश तो बिल्कुल भी ना लें, ऐसे निर्णय से आप परेशानी में पड़ सकते हैं। बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ति हो सकती है। आपको आज भाग्य का साथ भी मिलेगा। परिवार के किन्हीं दो सदस्यों के बीच मनमुटाव हो सकता है। अगर आज पूरे परिवार के साथ कोई धार्मिक कार्य करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी।
आज आपको आपके सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा, लेकिन ध्यान रहे वह आपके काम का क्रेडिट भी लेने का प्रयास करेंगे। आज किसी सुनी सुनाई बातों पर आंख मूंद कर भरोसा ना करें, सच्चाई को परखें तभी आगे बढ़ें। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापारियों को आज कोई भी निर्णय बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए। अगर किसी अचानक से आई चुनौती का सामना आपको करना पड़े तो धैर्य से उसके लिए तैयार रहें। कहीं अगर निवेश करने का मन बना रहे हैं तो एक बार अनुभवी लोग जो हैं आपके आसपास उस क्षेत्र के, उनसे सलाह जरूर लें। कर्ज लेने से आज आपको बिल्कुल बचना चाहिए। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा। आप जिस लक्ष्य की प्राप्ति को चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बनाकर कड़ी मेहनत करेंगे तो आपको सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। जिन जातकों को हाई या लो ब्लड प्रेशर की शिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस करेंगे। बात करेंगे प्रेम संबंध की, तो आज अपने जीवन साथी के साथ आपकी नोकझोंक भी हो सकती है, बाद में लेकिन सब कुछ सामान्य भी हो जाएगा। अविवाहित जातक प्रेम संबंध में कोई भी निर्णय सोच समझ कर लें। नया रिश्ता बनाने से पहले सामने वाले को जरूर परखें। आज आपके प्रेम संबंध में किसी प्रकार की चिंता उत्पन्न हो सकती है। आज के दिन केला खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाइट पिंक कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करें कर्क राशि की, कर्क राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपका मन आत्मविश्वास से भरपूर रहेगा। लेकिन मन में नकारात्मक विचार भी आपके आ सकते हैं, तो नकारात्मक विचारों से बिल्कुल बचें। छोटी मोटी परेशानियां आएंगी, लेकिन उन परेशानियों पर विजय पाने की कोशिश करें, सफलता तभी मिलेगी आपको। कुछ नए विचार आपके लिए फायदेमंद भी हो सकते हैं। आज अगर किसी की मदद करते हैं तो उसका फायदा आपको भी कहीं ना कहीं जरूर मिलेगा। बिना जांच पड़ताल किए किसी व्यवसाय या कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक्षर तो बिल्कुल भी ना करें, इससे आप आगे चलकर मुश्किलों में पड़ सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में लाभ होगा। व्यापार में जो भी आपके प्रतिद्वंदी हैं आज उन पर विजय आप पा सकते हैं। जो आज तक नौकरी करते हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आपके सीनियर या बॉस आपके काम से प्रभावित हो सकते हैं आज, लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पैरवी करने से आज बचें, इससे आप निगेटिव में भी जा सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले विद्यार्थी अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति से लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, तो अपने पढ़ाई पर बिल्कुल ध्यान दें, मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको मौसमी बीमारियों को लेकर सतर्कता रखनी चाहिए। आपके शारीरिक और मानसिक बीमारी की जड़ आज आपका दुख हो सकता है। व्यायाम करें, खुली हवा में टहलें, आपके स्वास्थ्य के लिए ये अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो अपनी बातें आपके जीवन साथी पर थोपने की कोशिश आप बिल्कुल भी ना करें, इससे कलह की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। अपने जीवन साथी को बराबर का अधिकार दें, इससे आपके संबंध मधुर बने रहेंगे। आज के दिन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग क्रीम कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करें सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। आप किसी जरूरतमंद व्यक्ति की मदद जरूर करें, इससे आपको भी जीवन में फायदा होगा। आपके पिता या उच्च अधिकारी का सहयोग आपको प्राप्त होगा। सामाजिक कार्यों में आपकी रुचि बनी रहेगी। मन में नए नए विचार भी आएंगे। इन विचारों को सहेज कर आगे बढ़ें, आपको फायदा होगा। स्वादिष्ट भोजन का आनंद आप उठा पाएंगे। परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पे जाने के, धार्मिक कार्य करने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। आज किसी गलतफहमी के कारण आपके और आपके प्रियजनों के बीच लड़ाई हो सकती है, तो यहाँ पे आपको सावधानी बरतनी चाहिए। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज आपको अपने कैरियर में सफलता की प्राप्ति होगी। आज आप अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे। आर्थिक मामलों में आपको सफलता की प्राप्ति होगी। परिवार के किसी व्यक्ति से आपको धन लाभ भी हो सकता है। आज जो जातक नौकरी करते हैं उनको ऑफिस में ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए जो उनके दोस्त तो हैं लेकिन उनकी छवि बिगाड़ने की कोशिश करते रहते हैं। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। पढ़ाई से आपका मन भटकेगा, ऐसे में अपने लक्ष्य को ध्यान करेंगे तो उसका फायदा भी आपको मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है। चुस्ती और फुर्ती का अनुभव करेंगे, लेकिन आपको मौसमी बीमारियों से आज सचेत रहना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आप जीवन साथी के साथ समय बिताएं, इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा। आज के दिन अगर चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर नौ रहने वाला है। बात करें कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप किसी पर भी अपनी बातें थोपने की कोशिश ना करें, आपको यहाँ से नुकसान हो सकता है। आपके दोस्तों के साथ संबंध आपको अच्छे से बना के रखने चाहिए, उनसे लड़ाई झगड़े की संभावना भी बन रही है। शांति से अगर काम लेंगे तो आपके बहुत से काम भी आज बन सकते हैं। अपने लग्न और आत्मविश्वास से आप अपने कार्यों को बेहतर ढंग से कर पाएंगे। जो जातक मीडिया से जुड़े हुए हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। व्यापार और धन की बात करें तो आज आप अपने साहस और पराक्रम के बल पर अपने कार्य क्षेत्र में स्थिति को सुधार सकते हैं। आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, यश और कीर्ति में वृद्धि भी होगी। आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा। अपने काम पर फोकस रहें, इससे आपको फायदा भी होगा। नौकरी करने वाले जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से मतभेद भी बढ़ सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सावधानी निश्चित तौर पे बरतनी चाहिए। अपने फिजूल खर्चों पर आपको नियंत्रण भी रखना चाहिए। विद्यार्थी की बात करें तो आज विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में शुभ फलों की प्राप्ति होगी, तो डटकर मेहनत करें। बात करें स्वास्थ्य की, जिन जातकों को जोड़ों का दर्द रहता है उन्हें आज परेशानी हो सकती है।
आज आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। व्यायाम करें, योग करें, इससे आपको स्वास्थ्य में फायदा भी होगा। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे की वजह से आपके मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं, तो कुछ भी ऐसा बोलने से पहले बातों को गहराई से जानें, तभी कुछ बोलें या सोचें। आज के लिए मसूर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करें तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको कई प्रकार के परेशानियों से मुक्ति मिल सकती है। कलात्मक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपके व्यक्तित्व में आज सकारात्मक बदलाव भी आ सकते हैं। आज अपनी माता के साथ कुछ समय जरूर बिताएं, उनकी मन स्थिति को समझें, इससे आपको असीम मन की शांति मिलेगी। यदि आप शादीशुदा हैं तो आपके ससुराल पक्ष से किसी के साथ आपके वाद विवाद भी हो सकते हैं, तो यहाँ पे आपको भी सावधानी बरतनी चाहिए। आज आप अपने बच्चों की पढ़ाई को लेकर चिंतित रह सकते हैं। इसके लिए आपको बच्चों की पढ़ाई में रुचि को समझनी होगी। बच्चों को उनके करियर के प्रति प्रेरित जरूर करें। बात करेंगे व्यापार और धन की। व्यापारियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा। आज किसी जरूरतमंद व्यक्ति को धन का दान जरूर करें। नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। नौकरी में परिवर्तन करने का मन आज आपका हो सकता है। कुछ जातकों को सट्टेबाजी से आज लाभ भी हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मन आज चंचल रहेगा। अपने आप को सोशल मीडिया और मोबाइल फोन से जितना दूर रखेंगे उतना आपके करियर के लिए अच्छा रहेगा। अब आपको करियर के प्रति सचेत हो जाना चाहिए। अपने जीवन में मेहनत करें, सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। मन अशांत भी रहेगा। जो जातक पहले से ही बीमार हैं उन्हें अपने स्वास्थ्य का ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे। जीवन साथी पर किसी प्रकार का शक करने से पहले सच्चाई को जानने की कोशिश करें। अगर आप लंबे समय से प्यार के इजहार की सोच रहे हैं तो यह समय आपके लिए अच्छा साबित भी हो सकता है। आज के दिन अगर हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फेस कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर दो रहने वाला है। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी कार्यों की अधिकता रहेगी। कार्य क्षेत्र में परिवर्तन का मन भी आपका हो सकता है। आज आप अपनी वाणी की मधुरता से बहुत सारे कामों को निपटा सकते हैं। अगर आप अपनी वाणी पर अंकुश नहीं लगाएंगे तो बहुत सारे लोगों के आक्रोश का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। शासन और सत्ता के क्षेत्र में कुछ लोगों का सहयोग आपको मिल सकता है। आपके परिवार की प्रतिष्ठा बढ़ेगी। अगर कुछ नया कार्य आरंभ करना चाहते हैं तो इसमें आज आपको समस्या उत्पन्न हो सकती है। मन में किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। व्यापार और धन की बात करें अगर, तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है। पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे।
व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अब अति आवश्यक हो गया है। अगर इस पर ध्यान नहीं देंगे तो आगे चलकर आपको ज़्यादा हानि का सामना करना पड़ सकता है। बात करेंगे विद्यार्थी की। आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा, लेकिन सफलता प्राप्त करने के लिए इतना मेहनत पर्याप्त नहीं है, आपको और भी ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य की बात करें, जिन जातकों को जोड़ों का दर्द या गठिया से संबंधित समस्या रहती है उन्हें आज थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आज आपको तनावपूर्ण वातावरण में रहने की सलाह बिल्कुल भी नहीं दी जा रही है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपका पारिवारिक जीवन सुखमय रहेगा। जीवन साथी को समय दें, उन्हें समझें, इससे आपके प्रेम संबंध में नई ऊर्जा का संचार भी होगा। लेकिन प्रेम संबंधों में सोच समझ कर ही आगे बढ़ें। किसी तीसरे व्यक्ति की वजह से आपके प्रेम संबंध में आज दरार उत्पन्न हो सकती है, तो इसका भी ध्यान आपको रखना चाहिए। आज के दिन गेहूं से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे धनुराशि की। धनुराशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे। आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा। कई मायनों में आज का दिन आपके लिए चुनौतियों से भरा रह सकता है। आज अगर आपके जीवन में कोई बड़ा फैसला आप लेना चाहते हैं तो किसी अनुभवी लोग की सलाह जरूर लें। आपके मन में आज कोई नकारात्मक विचार भी आ सकते हैं, जिससे आपका कार्य भी प्रभावित हो सकता है। आज आपकी बोली गई बातों को आपके प्रतिद्वंदी द्वारा तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा सकता है, तो कुछ भी ऐसा बोलने से पहले सावधानी जरूर बरतें। किन्हीं किन्हीं जातकों के उनके पिता के साथ संबंध बिगड़ सकते हैं आज, तो यहाँ पे आपको सावधानी निश्चित तौर पर बरतनी चाहिए। आज अगर घर में अपने से बड़े का आशीर्वाद लेकर किसी काम पर निकलेंगे तो आपको उसमें सफलता मिलेगी। ऑफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा। व्यापार और धन की बात करें अगर, तो व्यापार की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। जो तक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ भी हो सकता है। सामान्य व्यापारियों के बीच आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आवश्यकता होने पर आपको आपके भाई बहनों से आर्थिक मदद भी मिल सकती है। नौकरी करने वाले जातकों के भी आज के दिन अच्छा रहने वाला है। ऑफिस में सहकर्मी और सीनियर आपके सम्मान करेंगे। आज बात करेंगे विद्यार्थी की, तो आज आप लक्ष्य की प्राप्ति के लिए ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता, आपको ज़्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ति होगी। तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से कुल मिलाकर आपका दिन अच्छा रहने वाला है। किन्हीं किन्हीं जातकों को किसी प्रकार की चिंता आज रह सकती है, तो अपना ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो विवाहित जातकों को आज जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। जो जातक अविवाहित हैं उन्हें कोई नया पार्टनर भी आज मिल सकता है। आज के दिन अगर तांबे के बर्तन में पानी पियेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा।
आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको परिवारजनों का पूरा साथ मिलेगा, खास करके छोटे भाई बहनों से। माता पिता से भी आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है। परिवार में सुख और शांति का माहौल बना रहेगा, जिसके फलस्वरूप घर में सकारात्मकता भी रहेगी। लेकिन आज आपके लिए लड़ाई झगड़े के योग भी बन रहे हैं, तो आपको सबसे अच्छे संबंध बना के रखने होंगे, खास करके सगे संबंधियों से, पड़ोसियों से। किन्हीं किन्हीं जातकों को आज कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है, लेकिन किसी नए पर भरोसा करने से पहले उनकी जांच जरूर करें। आज आपके जिद्दी रवैये की वजह से आपको कुछ नुकसान हो सकता है, तो कल्पनाओं के पीछे ना दौड़ें, सोच समझकर काम लें। अगर अपने पिता और धर्मगुरु की सलाह से कार्यों को करेंगे तो आपको सफलता की प्राप्ति होगी। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में कड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन इस चुनौती से घबराएं नहीं, बल्कि इसका सामना डटकर करें। अगर किसी से पैसे उधार लेने से बचेंगे तो ये ठीक रहेगा। आज कर्ज लिए गए पैसे आप जल्दी से चुका नहीं पाएंगे। जो तक नौकरी करते हैं उनके सहकर्मियों के साथ उनके संबंध बिगड़ सकते हैं। आज आपके सहकर्मी आपके बड़े प्रतिद्वंदी भी साबित हो सकते हैं। इससे बचने के लिए आपके सीनियर के सामने आपको अपने अच्छा आपको अच्छे से प्रेजेंट करना होगा। आज आपके खर्च में भी वृद्धि हो सकती है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। अपने समय को बर्बाद करने से बचें। समय का एक एक पल महत्वपूर्ण है, उस पल का लाभ भी जरूर उठावें। अभी अपना ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपने पढ़ाई पर ही लगावें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान देना चाहिए। तले भुने और मसालेदार खानों से दूर रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से हल्की नोकझोंक के बाद अच्छे संबंध भी बनेंगे। कोई भी पार्टनर मिल सकते हैं आपको, लेकिन पार्टनर का चुनाव करने से पहले सावधानी जरूर बरतें। प्यार के इजहार करने से भी आपको आज बचना चाहिए। आज के दिन अगर गुड़ अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फिरोजी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे अब kumb राशि की। kumb राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे ढंग से रख पाएंगे, जिसके फलस्वरूप आपके चाहने वालों की संख्या में आज वृद्धि होगी। आज आप राजनीति से जुड़े हुए हैं, अगर तो आपको उससे भरपूर लाभ हो सकता है। आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्त होगा। कोई पुराना फंसा हुआ या रुका हुआ काम आपका पूरा हो सकता है। सरकारी कार्यों से आपको लाभ भी मिलेगा। आज आपको अपने मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। आज आप मानसिक शांति का अनुभव भी करेंगे, लेकिन कुछ जातक किसी अज्ञात भय से आज परेशान भी रह सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो चाहे आप व्यापार करते हो या जॉब करते हो, आपके अधीनस्थ कर्मचारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। किसी करीबी मित्र या सगे संबंधियों की मदद से व्यापार में आपको लाभ भी होगा। आज आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आपको व्यापार में नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन व्यापार में आपकी स्थिति आज अच्छी बनी रहेगी। जिन जातकों को गाड़ी, या मकान की तलाश है, उनकी तलाश पूरी हो सकती है। जो तक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। ऑफिस में कोई नई जिम्मेदारी आपको दी जा सकती है। आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं। बात करें विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। जो विद्यार्थी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें आज सफलता मिल सकती है। स्वास्थ्य की बात करें तो आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मानसिक शांति का अनुभव भी करेंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों को सुदृढ़ बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं। अपने आप को ऊंचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिश तो भूल कर भी ना करें, इससे आज विवाद में आप फंस सकते हैं। जिन अविवाहित जातकों को साथी की तलाश है उनकी खोज पूरी हो सकती है। आज के दिन दूध से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग जामुनिया रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके कार्य क्षेत्र में आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोत्साहन मिल सकता है। आपके प्रतिद्वंदियों को परास्त करने में आपको सफलता भी मिलेगी। अपने घर के कार्यों में आज आप व्यस्त रहेंगे। भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी, लेकिन संतान की तरफ से आपको थोड़ी चिंता रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान जरूर रखें। आज घर में कलह का माहौल भी बन सकता है। आज आप आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे, परंतु पिता के स्वास्थ्य से थोड़ा चिंतित भी रह सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज आप में आत्मविश्वास भरपूर होने के कारण आप मानसिक तौर पर मजबूत नजर आएंगे, जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा। जो जातक नौकरी कर रहे हैं उन्हें अपने सीनियर और सहकर्मियों से चुनौती मिल सकती है। आज आपके खर्च भी ज़्यादा हो सकते हैं, तो फिजूल खर्चों पर अपने नियंत्रण जरूर रखें। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भटका सकते हैं। मोबाइल फ़ोन में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। कोई पुरानी बीमारी आपको परेशान कर सकती है। कुछ जातकों को जोड़ों का दर्द परेशान कर सकता है, तो हल्का व्यायाम करना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी के साथ आज समय बिताएं। साथ ही आप यह भी जान पाएंगे आज कि आपका पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है। आज के दिन अगर उड़द की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पिंक कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर नौ रहने वाला है। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिकाल रहने वाला है दिन के सात बजकर सैंतीस मिनट से लेकर नौ बजकर दस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आप आरंभ कर सकते हैं, आपको सफलता हाथ लगेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है दिन के दस बजकर चौवालीस मिनट से लेकर बारह बजकर सत्रह मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ बिल्कुल भी ना करें और सफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल पश्चिम दिशा में रहने वाला है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ से आपको हानि हो सकती है। शुभ खाद्य आज का रहने वाले मीठी दही। मीठी दही खाकर यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य आज बनेंगे। तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहें Dharma Shiksha. जय माता दी।